स्वागत है दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल Ayurveda Expert में। इस चैनल में हम आपको दिखाएंगे आयुर्वेद की उपलब्धता में सुलभ और गुणों में दिव्य औषधियों के पहचान, उनको प्रयोग करने के तरीके और उनके लाभकारी फ़ायदों के बारे में। तो इसी कड़ी में आज के वीडियो में मैं आपको पारिजात, जिसको हरसिंगार, शेफालिका नाम से जाना जाता है, कि काढ़े बनाने की रेसिपी आप सबके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। दोस्तों, हरसिंगार यानी पारिजात का काढ़ा वात रोगों की एक प्रमुख औषधि है। यह साइटिका की रामबाण औषधि मानी जाती है। साइटिका में जिसमें साइटिक नर्व में ऑब्स्ट्रक्शन आ जाता है, नाड़ियों में शोथ होता है, उसको आसानी से दूर कर देती है। इसके अलावा पुराने बुखार में, सर्दी खांसी, खून को साफ करने के लिए इस औषधि का प्रयोग किया जाता है। यह औषधि बहुत ही लाभकारी है। आइए हम काढ़ा बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए पारिजात हरसिंगार के पौधे के नवीन पत्ते। हम ताज़ा पत्तों का प्रयोग करेंगे। पारिजात का काढ़ा बनाने के लिए हम इसमें साथ में तुलसी और अदरक स्वरस का प्रयोग कर सकते हैं। तुलसी, अदरक, पारिजात ये तीनों ही वात और कफ के रोगों को दूर करते हैं। इसके अलावा पानी और खरल की हमें आवश्यकता पड़ेगी। सबसे पहले हम पारिजात के पत्तों को साफ पानी में डालकर अच्छे से धो लेंगे। पत्तों को धोना बहुत ज़रूरी है, इससे इसकी ऊपरी गंदगी दूर हो जाती है। इसके बाद पारिजात के काढ़ा बनाने के लिए हमें लगभग आठ पत्तों की आवश्यकता होती है। देखिए, मैंने आठ पत्तों का यूज़ किया है। पत्ते नए होना चाहिए और एक स्वरूप के होना चाहिए। साइटिका में हम शुंठी अदरक का प्रयोग करेंगे और पुराने बुखार, सर्दी खांसी के लिए इसके साथ तुलसी का प्रयोग करेंगे। धुले हुए पत्तों को सभी को एक साथ ले लेंगे इस तरह से। इसके बाद में हम इन पत्तों को फोल्ड करेंगे और चाकू के माध्यम से इसके छोटे-छोटे टुकड़े करेंगे। इसके पत्ते थोड़े खुरदरे होते हैं, इनके अंदर लुगदी बनाने के लिए इसको हम चाकू के माध्यम से छोटे-छोटे टुकड़ों में इसको काट लेंगे। काट लेने से इनकी लुगदी बनाना आसान हो जाता है। अपने पत्तों को काटने के बाद में हम फिर एक खरल में इनको डालेंगे। दोस्तों, खरल में डालने के बाद अच्छी तरह इन पत्तों को हम कूटेंगे ताकि थोड़ा इसका जो खरनेस है कम हो जाए और ये लुगदी जो है बन जाए इसकी।
लुगदी तैयार हो गई है खरल में। अब इसको हम बाहर निकाल लेंगे। बाहर निकालने के बाद एक साफ तपेली में इनको हम डालेंगे काढ़ा बनाने के लिए। दोस्तों, एक व्यक्ति के लिए हम आधा गिलास काढ़ा बनाने जा रहे हैं, इसलिए उसका चार गुना यानी दो गिलास पानी इस, इसमें डालेंगे। देखिए, ताज़े पत्तों की पहचान है कि ताज़े पत्ते को काट के लुगदी से पीस के डालने पर ही तुरंत उसका रस निकलना स्टार्ट हो जाता है। अगर ताज़े पत्ते आपको उपलब्ध नहीं हो पा रहे हैं तो पत्तों को सुखाकर उसका चूर्ण बना के भी यूज कर सकते हैं। लेकिन जब हम जब सूखे हुए पत्तों का काढ़ा बनाएंगे तो पानी की मात्रा उसमें चार गुने की जगह आठ गुने हो जाएगी। अगर हम इसको वात रोगों के लिए यूज कर रहे हैं तो अदरक मिलाएंगे और सर्दी खांसी बुखार के लिए यूज कर रहे हैं तो इसमें तुलसी के पत्ते मिलाएंगे। तुलसी, अदरक और पारिजात तीनों ही आयुर्वेद के हिसाब से वात और कफ के रोगों को दूर करने के गुणधर्म वाले होते हैं। काढ़ा बनाने के लिए जो गैस की फ्लेम है उसको हमेशा स्लो पे रखेंगे। धीरे धीरे काढ़ा बनेगा तो पत्तियों का रस उसमें आसानी से आ जाएगा। वन फोर्थ होने तक इसको हम गर्म करेंगे। लगभग पच्चीस से तीस मिनट में यह काढ़ा हमारा बनके तैयार हो जाएगा। अब इस काढ़े को हम एक साफ गिलास में छान लेंगे। काढ़े का सेवन करते समय कुछ चीज़ें हमें ज़रूरी जानना ज़रूरी है। सबसे पहला तो काढ़ा हमेशा कुनकुना यानी गर्म ही यूज किया जाता है। काढ़ा हमेशा खाली पेट पीना चाहिए। सुबह और शाम दोनों टाइम काढ़ा लिया जा सकता है। काढ़ा पीने के बाद में आधा घंटे तक किसी चीज़ का सेवन नहीं करना चाहिए। गृध्रसी साइटिका में इसके काढ़ा जब हम पंद्रह दिन यूज कर लेते हैं उसके बाद में उसका लाभ दिखना आरंभ हो जाता है। एक व्यक्ति के लिए काढ़े की मात्रा बीस एम एल रहेगी। इसके अलावा काढ़ा ब्लड प्यूरीफायर का भी काम करता है, कब्ज़ को भी दूर करता है, अग्नि विकारों में लाभकारी है। दोस्तों, वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।